कहानी की शुरुआत होती है इस चाचा से, जो कि परेशान है क्योंकि कुछ हफ्तों से इसकी बेटी की कोई खबर नहीं है। और यह है चाचा की बेटी जेनिफर, जो कि कुछ हफ्तों पहले अपने दोस्तों के साथ पहाड़ ट्रेकिंग के लिए गई थी। तो टेंशन में आके चाचा खुद रैम्बो बन के निकल पड़ते हैं बनवास अपनी बेटी को ढूंढने। तो चाचा की सुपुत्री मतलब जेनिफर के साथ क्या हुआ है ये जानने के लिए चलिए हम कुछ हफ्ते पीछे चलते हैं। तो ये है जेनिफर की बीबीसी बॉयफ्रेंड डेरियस, जो कि एक सोशल वर्कर है, और इन मोहतरमा का नाम है मिलिया, और यह है उसका ढक्कन बॉयफ्रेंड एडम। और ये दोनों गे कपल है, लुइस एंड ग्रे। तो ये सब गाड़ी में सवार होके अपालाचियन ट्रेल निकल पड़ते हैं और वहाँ पहुँच के एक बार में ये लोग दबा के दारू पार्टी करते हैं। उस बार में एक बूढ़ा इनसे आके कहता है, तुम लोग बाहर से आए हो, तुम्हारे लिए ये जगह सेफ नहीं है, तो यहाँ से कट लो। ये सुन के एडम उस बूढ़ा से बदतमीज़ी करने लगता है। तो बूढ़ा उससे कहता है, ये बूढ़ा होगा तेरा बाप, मेरे से बदतमीज़ी नहीं। ये सब देख के जेनिफर वहाँ से निकल जाती है और अपनी दोस्तों को लेके होटल चली जाती है। होटल की मालकिन जो कि है ये आंटी, उनसे कहती है, कुछ चाहिए तो बार बार मत बजाना घंटी, पहाड़ पे अपना रास्ता मत बदलना, अगर भटक गए तो लटक जाओगे, पहाड़ पे है घना जंगल और कुछ ऐसा है जो तुम्हारे साथ करेगा मंगल। दूसरे दिन सुबह जेनिफर अपनी फिगर मेंटेन करने के लिए जॉगिंग पे निकलती है, जहां वो देखती है एक लड़की हैंडमेड्स ब्रेसलेट वगैरह बेच रही है और उस लड़की की बहन जेनिफर को देख के डर के गाड़ी के पीछे भाग जाती है। यहाँ जेनिफर उस लड़की से एक ब्रेसलेट खरीद लेती है। फिर कुछ देर बाद जेनिफर अपनी दोस्तों के साथ ट्रैकिंग के लिए निकल पड़ती है। ट्रैकिंग करते करते डैरियस को चुल मचता है और वो कहता है, क्यों ना इस पहाड़ को और एक्सप्लोर किया जाए। ये कह के सबको साथ लेके पहाड़ी के दूसरे तरफ चला जाता है और जंगल में होता है बहुत सारा ट्रैप और एक गधा गलती से एक ट्रैप में पैर डाल देता है, जिससे एक पेड़ लुढ़कते लुढ़कते गैरी को आम की तरह पिचक देता है। बस ये देख के सबकी फट जाती है। फिर गैरी का बॉयफ्रेंड लुइस डैरियस के ऊपर भड़क जाता है, क्योंकि उस पांडु ने ही इन सबको बोला था रूट बदलने को। फिर सबको ही लुइस को नया बॉयफ्रेंड ला दूंगा कह के शांत करके वहाँ से निकल जाता है। कुछ दूर जाने के बाद अब बारी आती है मिलिया की, जो कि चलते चलते एक गड्ढे में गिर जाती है, जहां उसके शरीर में हो जाता है छेद। मिलिया अपनी भगचोद बॉयफ्रेंड से हेल्प मांगता है, लेकिन एडम डर जाता है और मिलिया को उसी हालत में छोड़ के नौ दो ग्यारह हो जाता है। एडम के जाने के बाद वहाँ कोई तीर से मिलिया में और एक छेद कर देता है। वीडियो के बीच में कुछ कहना चाहता हूँ, यूट्यूब में नया हूँ, आप सबकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट कर दें। बाकी एंटरटेनमेंट की गारंटी मेरी है। अब नंबर आता है हमारे ढक्कन एडम का। एडम के पैर में एक चेन अटक जाता है, जो कि उसे खींच के एक गड्ढे के अंदर ले जाता है और डैरियस उसे बचाने के लिए जैसे ही उस गड्ढे में जाता है तो उसे दर्शन होता है इनका। इन्हें देख डैरियस कहता है, एडम भाई माफ़ कर, बाहर सिक्योरिटी बहुत टाइट है, अंदर नहीं जा सकता।
तो वहाँ से सब कोई भाग के कहीं जाके छुप जाता है, जहाँ उन्हें दिखता है दो जंगली आदमी एडम को पकड़ के रात का खाना बनाने के लिए कहीं ले जा रहा है। ये देख सब कोई उन दोनों पे अटैक कर देता है। तो एडम पीछे से उठ के उनमें से एक को बहुत छेदा, बहुत छेदा,
मतलब माँ चोद दी।
वो तो मर जाता है पर दूसरा वाला भाग जाता है। लेकिन बाद में वो सारे जंगली लोग इन चारों को पकड़ लेता है और ले जाता है उन्हें अपनी बस्ती में, जहाँ जेनिफर को दिखती है वो छोटी बच्ची जो कि उसी बस्ती में रहती है। फिर उन चारों को एक आदमी के पास ले जाया जाता है जो कि उन आदिवासियों का लीडर है। तो वो लीडर इनसे कहता है, तुम लोग हमारे बस्ती में घुसपैठ किए हो, इसीलिए तुम्हें गिरफ्तार किया गया है और तुम में से कोई एक हमारे आदमी को मारा है, चुपचाप सच कह दो वरना तुम चारों में छेद कर दूंगा। फिर पता चल जाता है कि एडम ने मारा है और एडम को भी ठीक उसी तरह छेद देता है। और यहाँ एडम का चैप्टर क्लोज्ड। बाकी को अंधा करने का सज़ा सुनाता है। लुइस को अंधा करके एक कोठरी में डाल देता है। अब डैरियस को अंधा करने ही वाला होता है कि तभी जेनिफर कहती है, साहेब प्लीज़ हम दोनों को मत मारो, हम लोग तुम्हारे लिए सब कुछ करेंगे, ये खेती बाड़ी करेगा, अगर तुम बोलो तो तुम्हारा साफ भी करेगा, और मैं किसी को अगर बीवी चाहिए तो मैं उसका बीवी बन जाएगा। ये सुन के सरदार का अंदर वाला जागता है मर्द और जेनिफर बन जाती है आज से उसकी औरत। फिर ये लड़की रात के वक्त जेनिफर को सरदार के पास छोड़ देती है, जहाँ सरदार और जेनिफर में होता है।
टप टपा टप टपा टप।
दूसरी तरफ चाचा रैम्बो अपनी बेटी को ढूंढने अपेलाचियन ट्रेल पहुंच जाता है और सबको जेनिफर की फ़ोटो दिखा के पूछता है, इसे किसी ने देखा है क्या? फिर उसी बूढ़ा से जाकर पूछता है तो बूढ़ा कहता है, हाँ बेड़ू, इसे तो मैंने देखा था उसके दोस्तों के साथ, इधर ही बैठ के दारू पी रहा था, इनमें से एक को तो अपन पेलने वाला था, ये लोग जहाँ गए हैं अभी तक तो शायद ये लोग मर गए होंगे, तुम इस उम्र में उन्हें ढूंढने मत जाओ। लेकिन चाचा रैम्बो किसी की भी बात ना सुनते हुए इस राजपाल यादव को पैसा देकर अपने साथ बेटी को ढूंढने निकल जाता है। कुछ दूर जाने के बाद राजपाल यादव का बेटा एक गड्ढे में गिर जाता है और उसे निकालते वक्त एक ट्रैप में इसका पैर लग जाता है, जिससे राजपाल यादव और उसके बेटे का दी एंड हो जाता है। कुछ ही देर में वो सारे जंगली चाचा रैम्बो को भी पकड़ लेता है और अपने बस्ती में ले जाता है, जहाँ चाचा अपनी सुपुत्री को देखता है और कहता है, बेटी तुम इस सलमान खान के साथ क्या कर रही हो? तो लीडर कहता है, ए बुढ़ाऊ, ये मेरी बीवी है, इसको अपन ने पेला है, इसकी तरफ आंख उठा के नहीं देखने का। तो लीडर चाचा को अंधा करने की सज़ा सुना देता है, आज रात नहीं अगले दिन सुबह, और चाचा को आज रात के लिए कोठरी में बंद कर देता है। फिर रात को जेनिफर वहाँ से भागने के लिए अपने बाप को निकालता है। फिर इसे उसे मार के अपना माथा फुड़वा के जैसे तैसे करके सलमान खान की फार्म हाउस से भाग जाता है और रास्ते में इनकी मदद करने वही बुढ़ा आ जाता है और कहता है, बिड़ू अपन तुम लोग को बचाने आया है क्योंकि सलमान के साथ अपना पर्सनल दुश्मनी है। जिसके बाद सब वहाँ से भाग जाते हैं। फिर कुछ महीने बीत जाता है और अभी जेनिफर अपने घर पे है और वो पेट से भी है। तो एक दिन जेनिफर जब अपने काम से घर लौटता है तो यहाँ भी अपना सलमान खान पहुँच जाता है और जेनिफर से कहता है, देख जेनी, फाइनली शादी से पहले मेरा एक बच्चा होने वाला है, प्लीज़ मीडिया के सामने मेरा नाम ख़राब मत कर, चल मेरे साथ मेरे फार्म हाउस।
तो जेनिफर कहती है मैं तुम्हारे साथ चलूँगी, लेकिन मेरे विकी आई मीन मेरी फैमिली को कुछ नहीं करोगे, मुझे प्रॉमिस करो। तो सलमान मान जाता है और जेनिफर को वहाँ से लेके चला जाता है। और रास्ते में पता नहीं कैसे जेनिफर गाड़ी के अंदर सबको मार देता है और उस छोटी बच्ची को लेकर अपने घर के तरफ चली आती है। और आज की मूवी यहीं पर समाप्त होती है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ डेली वीडियोस आते रहेंगे।